प्रयागराज में शनिवार से जारी भारी बारिश के चलते गंगा-यमुना का जलस्तर बढ़ना शुरू हो गया है। पहाड़ों पर हो रही लगातार वर्षा के कारण जलस्तर के बढ़ने का सिलसिला लगातार जारी है। बारिश के बाद शनिवार से ही तेजी के साथ दोनों नदियों में पानी बढ़ते देखा गया है। शनिवार को दोनों ही नदियों का जलस्तर प्रत्येक चार घंटे में एक सेंटीमीटर की दर से बढ़ता रहा। सिंचाई विभाग के अफसरों ने बताया कि दोनों ही नदियां अभी चेतावनी बिंदु से काफी नीचे बह रही हैं। फाफामऊ में शनिवार की रात आठ बजे गंगा का जलस्तर अठहत्तर दशमलव पाँच एक मीटर रहा। इसी तरह छतनाग में गंगा का जलस्तर छिहत्तर दशमलव सात नौ एवं नैनी में यमुना का जलस्तर सतहत्तर दशमलव पाँच पाँच मीटर रहा। वहीं 24 घंटे पूर्व फाफामऊ में गंगा का जलस्तर अठहत्तर दशमलव चार शून्य, छतनाग में छिहत्तर दशमलव तीन एक एवं यमुना का छिहत्तर दशमलव नौ चार मीटर रहा। उधर गंगा में बढ़ रहे जलस्तर को देखते हुए संगम पर तीर्थ पुरोहित अपना सामान लेकर अब पीछे हटने लगे हैं। प्रयागराज जिला प्रशासन ने अलर्ट जारी किया है और सभी को खासकर तटीय इलाके में रहने वाले लोगों को सावधान रहने को कहा है। प्रयागराज में बड़ी संख्या में तटीय इलाके में बने घरों में किराए के कमरे में छात्र रहते हैं। पानी बढ़ने से छोटा बघाड़ा, सलोरी, गोविंदपुर, शिवकुटी, मेहदौरी, शंकरढाल, बेली कछार, दारागंज सहित कई अन्य इलाकों में पचास हजार से अधिक छात्र छात्राओं को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। वहीं घाटियों ने अपना सामान फिर से समेटना शुरू कर दिया है। संगम में बने घाट शहरियों के लिए एक पिकनिक स्पॉट से कम नहीं है, जिसको देखते हुए भी अलर्ट जारी किया गया है।